Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे इक्वल Remuneration Act 1976। देखो हुआ क्या है, अब अपने पास चार कोड आ चुके हैं और जितने पिछले एक्ट्स हैं उनको उसमें सबज्यूम कर दिया गया है। इक्वल Remuneration Act भी सबज्यूम हो चुका है, बट फिर भी पिछली बार क्वेश्चंस जो हैं पुराने एक्ट्स में से आए थे, तो सिलेक्टेड वे में हमें इन एक्ट्स को करना है। बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ या बहुत ज़्यादा डिटेल्स के अंदर भी हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक्ट्स मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा डायरेक्टली। बेयर जो एक्ट है उसकी पीडीएफ यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। मार्क्ड पॉइंट्स हैं, अंडरलाइन हमने पॉइंट्स किए हुए हैं ऑलरेडी, तो पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा उन अंडरलाइन पॉइंट्स का, हाईलाइटेड पॉइंट्स का। सिर्फ उतने आपने पढ़ लिए तो आपके लिए सफिशिएंट है एग्जाम के लिए। पहले तो आपने कोशिश करनी है कि आपको पीडीएफ की ज़रूरत ही ना पड़े, ठीक है। पहली कोशिश तो आपकी ये रहनी चाहिए कि without going through the PDF, without requiring the PDF आपका जो है ये कवर अप हो जाए। क्लास के अंदर ही लेक्चर को देखते देखते ही आप कर लो, ठीक है। फिर भी अगर पीडीएफ की जरूरत हुई तो आप पीडीएफ कोर्स से उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो इक्वल Remuneration Act 1976 का है। सबसे पहले तो ईयर भी आप लोगों को याद करना है क्योंकि डायरेक्टली पेपर के अंदर वो आपसे ईयर भी पूछ सकता है, ठीक है। तो क्रोनोलॉजी बेस्ड अगर क्वेश्चन आ जाए या कुछ उस टाइप का क्वेश्चन आ जाए तो उसके लिए आपको जो है हंड्रेड परसेंट रेडी जो है वो रहना है, ताकि किसी भी तरीके से आप क्वेश्चन में फंसो ना। ओके, ऑलराइट, सो इस एक्ट के अंदर अब हम आगे चलते हैं। तो सबसे पहले तो इक्वल Remuneration Act का ऑब्जेक्टिव क्या है? To provide equal remuneration to men and women workers. तो किसी भी तरीके से रेम्यूनरेशन के अंदर किसी भी तरह का जो वेरिएशन है वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेम वर्क के लिए सेम रेम्यूनरेशन होनी चाहिए, ठीक है। वो एक इसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने ध्यान में रखना है। तो सेक्स बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को अवॉइड करना है। एंड एम्प्लॉयमेंट के मैटर में भी, यहाँ पर सिर्फ रेम्यूनरेशन का मैटर नहीं है, आप किसी को नौकरी भी नहीं डिनाई कर सकते just on the basis of gender until and unless किसी स्पेसिफिकली एक्ट के अंदर, किसी कानून के अंदर लिखा हुआ है कि हाँ जी इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर आपको वुमेन को इन्वॉल्व नहीं करना है। जैसे फैक्ट्रीज एक्ट के अंदर हमने कई एरियाज में देखते हैं ना कि भाई यहाँ पर वुमेन की इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए। पूरे भारत के अंदर ये एक्ट लागू होगा, it will extend to whole of India, सारी स्टेट्स के ऊपर ये लागू होगा। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो पर्टिकुलर एक्ट है this will have overriding effect. Overriding effect का क्या मतलब है कि किसी भी एक्ट के, किसी भी दूसरे एक्ट के प्रोविजंस अगर इस एक्ट के प्रोविजंस को कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं तो इस पर्टिकुलर एक्ट का ओवरराइडिंग इफेक्ट आ जाएगा, यानी कि ये सुपीरियर एक तरीके से एक्ट उस केस में रहेगा। तो ओवरराइडिंग इफेक्ट होगा अगर किसी भी दूसरे एक्ट या रेगुलेशन जो है इसके कॉन्ट्राडिक्शन में आता है।
उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं पेमेंट ऑफ रेम्यूनरेशन की। तो ये एम्प्लॉयर के ऊपर ड्यूटी रखी गई है कि उसको इक्वल रेम्यूनरेशन प्रोवाइड करना है मेन और वुमेन को, अगर दोनों सेम वर्क के अंदर हैं, ठीक है। वर्क जो है वो सेम है, जितने टाइम के लिए वो इन्वॉल्व है वो सेम है, उसका नेचर जो है वो सिमिलर है, तो अगर ये सारी चीजें इक्वल हैं तो फिर वो अलग-अलग वेजेस नहीं उनको देगा, जो वेज रेट है दोनों का सेम होना चाहिए, ठीक है जी, जो सेम है वो होना चाहिए। अब देखो कई एम्प्लॉयर बोलेंगे, फॉर एग्जांपल ये एक्ट आने से पहले किसी इंडस्ट्री में एक पर्टिकुलर मैन का जो वेज रेट था वो उसको दो सौ रुपये पर आवर मिल रहा था और वुमेन को हंड्रेड रुपीज मिल रहा था। अब ये एक्ट आ गया और एक्ट ने बोला कि भैया तुमको सेम रखना है इनका, ठीक है, अलग-अलग नहीं होना चाहिए अगर दोनों सेम काम कर रहे हैं। तो एम्प्लॉयर ने बोला कि यार वुमेन के भी मेरे को सौ बढ़ाने पड़ेंगे, इससे अच्छा जो जिसको जिस आदमी को मैं दो सौ दे रहा हूँ इसके भी मैं सौ कर दूँ। तो एक्ट कहता है नहीं जी आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप प्रोविजन से कंप्लाई करने के लिए रेट जो रेम्यूनरेशन का रेट है उसी को कम कर दो, नहीं, आपको वुमेन का बढ़ाना पड़ेगा, आप जो मेन का ऑलरेडी टू हंड्रेड था उसको कम नहीं करोगे। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद दूसरा, अब इसमें एक प्रोटेक्शन भी एम्प्लॉयर को दी गई है। तो प्रोटेक्शन क्या थी कि भैया 1976 में एक्ट आया है, हो सकता है उससे पहले अनइक्वल रेम्यूनरेशन दी जा रही हो वुमेन को, तो वो आकर के क्लेम कर लें कि भाई हमें तो पहले के टाइम में भी तुम आज से पाँच साल पहले भी तुम हमको तो अनइक्वल रेम्यूनरेशन दे रहे थे, तो वो जो पिछले पाँच साल का अनइक्वल तुम हमको दे रहे थे वो भी हमको ठीक करके दो। तो ये एक एक्ट कहता है कि इसका जो है there will be no retrospective effect, कि पिछले टाइम का आप कुछ नहीं क्लेम कर सकते, ठीक है। जब एक्ट लागू हो गया उसके बाद हमने ये देखना है कि इक्वल वेजेस होनी चाहिए, पिछले टाइम का आप आकर के नहीं क्लेम कर सकते कि पीछे भी जो हमारा था अनइक्वल था वो हमको दो, ठीक है जी। उसके बाद एक्ट बोलता है कि रिक्रूटमेंट के अंदर भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। तो एम्प्लॉयर जब रिक्रूटमेंट कर रहा है सेम काम के लिए सिमिलर नेचर के लिए, तो उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। एंड यहाँ पर बात सिर्फ रिक्रूटमेंट की नहीं है, प्रमोशन है, ट्रेनिंग है, ट्रांसफर है, किसी भी केस में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है, अनटिल एंड अनलेस किसी पर्टिकुलर एरिया के अंदर कानून ने रेस्ट्रिक्शन लगा रखी हो वुमेन की एम्प्लॉयमेंट में, ठीक है, तो वो तो एक अलग चीज हो गई। बट अगर रेस्ट्रिक्शन एज सच किसी बाय लॉ कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है तो उस केस में आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे मेन एंड वुमेन के अंदर, ठीक है जी, ओके। बट अब देखो हमारे यहाँ पर रिजर्वेशन दी जाती है, रिजर्वेशन है S C, S T, ex serviceman, retrenched employees, ठीक है, और पर्टिकुलर टाइप ऑफ रिजर्वेशन होती हैं, तो उस केस में ये प्रोविजन अप्लाई नहीं होगा रिजर्वेशन के केस में।
नेक्स्ट प्रोविजन है जी इसमें एडवाइजरी कमेटी का। तो एक्ट बोलता है कि एक एडवाइजरी कमेटी बनाई जाएगी और इस एडवाइजरी कमेटी को अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट बनाएगी। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मैंने आपको टाइम एंड अगेन जब कोड्स किए थे तब भी कराया था कि appropriate government central government organisations के केस में सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस के केस में स्टेट होती है। तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट एडवाइजरी कमेटी बनाएगी और ये एडवाइजरी कमेटी का काम क्या होगा कि कैसे वुमेन के लिए देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज इंक्रीज की जाए, उस चीज़ के ऊपर ये बेसिकली एडवाइस करेगी कि कैसे इस्टेब्लिशमेंट्स में, वेरियस एम्प्लॉयमेंट्स में वुमेन के लिए अपॉर्चुनिटी इंक्रीज की जाए। ये जो एडवाइजरी कमेटी होगी इसमें कम से कम दस लोग होने चाहिए, कम से कम, ठीक है, नॉट लेस देन टेन। तो नॉट लेस देन टेन का मतलब क्या है कि दस से ज़्यादा हो सकते हैं बट दस से कम नहीं हो सकते। और ये जो दस मेंबर होंगे इसको सरकार जो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट बना रही है तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट बना रही है तो स्टेट गवर्नमेंट नॉमिनेट करेगी। और जितने भी मेंबर होंगे उनमें से आधे जो है वो वुमेन होनी चाहिए। तो फॉर एग्जांपल अगर किसी एडवाइजरी कमेटी में दस मेंबर हैं तो दस में से पांच जो हैं दैट शुड बी वुमेन. दस में से पांच जो होंगी वो क्या होनी चाहिए, वुमेन होनी चाहिए एडवाइजरी कमेटी में। ओके, नाउ एडवाइजरी कमेटी अपना प्रोसीजर खुद रेगुलेट करेगी और ये एक एडवाइजरी बॉडी बॉडी है। तो बेसिकली तो ये तो सरकार को एडवाइस कर रही है, उसके बाद सरकार के ऊपर है कि वो इसकी एडवाइस के ऊपर एक्ट करती है या नहीं करती है। अब किसी भी एक्ट के अंदर उस एक्ट की इंप्लीमेंटेशन के लिए अथॉरिटीज होती हैं। अब अगर इस एक्ट के अंदर कोई क्लेम या कंप्लेंट आ जाता है तो उसके लिए भी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट अथॉरिटी को अपॉइंट करेगी, सेंटर के केस में सेंटर और स्टेट के केस में स्टेट। लेकिन जिस भी अथॉरिटी को सरकार अपॉइंट कर रही है उसका रैंक लेबर ऑफिसर से नीचे का नहीं होना चाहिए, तो एटलीस्ट लेबर ऑफिसर का रैंक होना चाहिए। और ये जो अथॉरिटी है ये किन कंप्लेंट्स को सुनेगी, अगर तो कोई कंप्लेंट आती है रिलेटेड टू कॉन्ट्रावेंशन, कि किसी के ऊपर किसी के ऊपर ये कंप्लेंट है कि उसने इस एक्ट के प्रोविजंस के अगेंस्ट कोई एक्शन किया है। दूसरा, अगर कोई क्लेम लेके जाता है कि उनको वेजेस नहीं मिली एट इक्वल रेट्स, ओके, तो उस केस में भी क्लेम जो है आप लेबर ऑफिसर के पास लेकर के जा सकते हैं। नाउ अब कई बार क्या होगा कि एक एम्प्लॉय बोलेगा कि जी मैं मेरा जो काम है वो सिमिलर नेचर का है, ठीक है, वो सिमिलर नेचर का है, लेकिन एम्प्लॉयर बोलेगा कि नहीं सिमिलर नेचर का नहीं है इसीलिए वेजेस में डिफरेंस है। तो अगर अब ये क्वेश्चन यही उठ गया कि ये जो काम है, जो मेन और वुमेन का काम है, जो क्लेम लेकर के वुमेन गई है, वुमेन बोल रही है सिमिलर नेचर है, एम्प्लॉयर बोल रहा है नहीं डिफरेंट नेचर, तो अब ये क्वेश्चन के ऊपर कौन डिसीजन लेगा कि सिमिलर नेचर है या नहीं है। तो उस केस में भी जो आपका लेबर ऑफिसर है, जिसको जो ऊपर क्लेम्स सुनने के लिए जो अपॉइंटेड अथॉरिटी है, वो लेबर ऑफिसर का ही डिसीजन फाइनल होगा कि ये सिमिलर नेचर है या नहीं है। ओके, जो भी आपकी ये लेबर ऑफिसर जो अथॉरिटी है जो हम अपॉइंट कर रहे हैं क्लेम्स वगैरह सुनने के लिए, इनके पास सिविल कोर्ट के सारे पावर्स होंगे, यानी कि ये एविडेंसेस ले सकते हैं, समन कर सकते हैं विटनेसेस को, वो सब पावर इनके पास रहेंगे। अब अगर कोई भी एम्प्लॉयर या वर्कर इस पर्टिकुलर अथॉरिटी यानी कि लेबर ऑफिसर के डिसीजन से नाखुश है तो वो अपील भी कर सकता है, और अपील जो है वो विद इन थर्टी डेज करनी होगी, अपील जो है वो विद इन थर्टी डेज करनी होगी, ठीक है। और अपीलेट अथॉरिटी को भी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट जो है वो फॉर्म करेगी, सेंटर के केस में सेंटर और स्टेट के केस में स्टेट। फिर आ जाते हैं आपके मिसलेनियस प्रोविजंस। तो इस एक्ट के अंदर इंस्पेक्टर भी होता है। अब अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट अगेन इंस्पेक्टर्स को अपॉइंट करती है और इनका काम होता है इन्वेस्टिगेशन। तो ये बेसिकली देखते हैं कि जो भी इंडस्ट्री है, जो भी इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, उनके अंदर इस पर्टिकुलर कोड के जो प्रोविजंस हैं उनको जो है प्रॉपरली फॉलो किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। अब आ जाता है नेक्स्ट हमारा पेनल्टीज का पॉइंट। अब ये एक्ट लागू होने के बाद अगर कोई एम्प्लॉयर, अब इस एक्ट के अंदर बोला है कि एक प्रॉपर रजिस्टर आपको मेंटेन करना है, ठीक है, जिसमें वर्कर्स का नाम वगैरह होगा, उनके वेजेस वगैरह होंगे, ठीक है, तो अगर वो उस रजिस्टर को मेंटेन करना में फेल हो जाता है, ठीक है, अगर कोई इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर उसकी इस्टेब्लिशमेंट में आया और उसने कहा कि अपना रजिस्टर दिखाओ, मस्टर रोल दिखाओ, और वो नहीं दिखा पाता, ठीक है जी, उसके बाद रिफ्यूज कर देता है, मना कर देता है दिखाने से, ओके, या कोई इंफॉर्मेशन रिफ्यूज कर देता है देने से, तो वो पनिशेबल होगा। नाउ पनिशेबल जो है वो वन मंथ और फाइन ऑफ टेन थाउजेंड या दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है। एक तो ये हो गया जो रजिस्टर वगैरह से रिलेटेड हो गया। नेक्स्ट, अगर वो रिक्रूटमेंट करता है against the provision of this act, यानी कि रिक्रूटमेंट में वो डिफरेंशिएशन कर रहा है, डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है मेन और वुमेन में, ठीक है, जो पेमेंट ऑफ रेम्यूनरेशन है वो अनइक्वल रेट्स पे कर रहा है, ठीक है जी। उसके बाद कोई भी डिस्क्रिमिनेशन मेन और वुमेन में वो कर रहा है which are in contravention of this act, जो इस एक्ट के अगेंस्ट है, या सरकार ने कोई निर्देश दिया उस निर्देश को वो फुलफिल नहीं कर पा रहा, तो उस केस में जो है उसको फाइन लगाया जाएगा which will not be less than ten thousand rupees, जिसको बढ़ा करके ट्वेंटी थाउजेंड तक लेकर के जाया जा सकता है। और इम्प्रिजनमेंट भी इसके केस में हो सकती है तीन महीने की कम से कम, जिसको एक साल तक भी एक्सटेंड किया जा सकता है पहले ऑफेंस के लिए, और अगर वो उसको रिपीट करेगा तो टू इयर्स तक भी उसको किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये पेनल्टीज वाला जो पॉइंट है ना, बहुत ज़्यादा इसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, ऑलराइट। उसके बाद जी अगर कोर्ट में कोई ऑफेंस जाता है तो कोई भी कोर्ट जो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या judicial magistrate of first class से इंफीरियर है, वो इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर जो ऑफेंसेस हैं उनके सुनवाई नहीं कर सकता। तो एटलीस्ट मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या जुडिशियल मजिस्ट्रेट होना चाहिए फर्स्ट क्लास। इस एक्ट के अंदर जो भी रूल्स बनाने की पावर है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, ठीक है। जो भी रूल सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी वो रूल सेंट्रल गवर्नमेंट को हाउस, दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट में रखना होगा, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के सामने रखना होगा एटलीस्ट थर्टी डेज के लिए। इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को इस एक्ट की एग्जीक्यूशन के लिए डायरेक्शंस भी दे सकती है और स्टेट गवर्नमेंट को फिर उनको फुलफिल करना होगा।
ठीक है दोस्तों, so these are the important points related to Equal Remuneration Act. आने वाले समय में बिफोर योर एग्जाम मैं बाकी के एक्ट भी आपके साथ इसी तरीके से कवर करूंगा। अगर इस तरीके में किसी को कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं। पीडीएफ आपको एज इट इज़ जो ये हाईलाइटेड पीडीएफ है इसी तरीके से मिलेगा, तो आप एक बार 10 मिनट लगेंगे गो थ्रू करने में, 8 पेज का तो ये एक्ट है, सिर्फ 10 मिनट लगेंगे गो थ्रू करने में, कर लेना सफिशिएंट है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, टेक केयर एंड बाय।